अब्सक्राइब कीजिए पासी चैनल को साथी प्रेस कीजिए इस बेल आइकन को लेटेस्ट मेडिकल टॉपिक सबसे पहले देखने के लिए एंटुबेट क्या होता है और उसको करने से पहले आपको किन किन चीजों की जरूरत होती है ये टॉपिक आप लोगों के ही requested पर मैं बना रहा हूँ तो welcome back guys मैं हूँ आपका दोस्ट और होस्ट सनी कुमार और आपका हमारे YouTube चैनल पर एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आज डिसकस करेंगे एंटुबेशन के बारे में साथ ही इसको करने के लिए आपको किन किन चीजों की जरूरत होगी तो जड़ा टाइम वेस्ट नहीं करते ही let's dive into it तो guys सबसे पहले तो हम ये समझते हैं कि entubate होता क्या है और ये कब किया जाता है क्यों किया जाता है तो guys entubate एक procedure है ये उन patients के उपर किया जाता है जिनका respiratory system fail हो जाता है या collapse हो जाता है मतलब जो patient सांस नहीं ले पाते न ठीक है उन पर entubate procedure किया जाता है अब वो कोई से भी patient हो सकती है जैसे किसी का भी respiratory system है वो failure हो जाए जिनको सांस ना आ रहा हो poison के कारण हो या फिर coma की stage हो सकती है या फिर किसी का accident हुआ हो head injury हुई हो किसी भी तरह का कोई भी patient हो जो सांस ना ले पा रहा हो उसका जो nervous system है वो fail हो चुका हो और सांस ना ले पा रहा हो तब patient का entubate किया जाता है ओके तो इस procedure में क्या किया जाता है एक नलकी होती है जिसे endotrachea tube बोला जाता है okay 80 tube short में बोलते हैं इसका जो size है वो 7 नंबर, 7.7 और 8 नंबर की adult में commonly use किया जाता है तो जो ये tube है ना ये मूँ से trachea तक जाती है ठीक है और एक procedure होता है लेरिंगो स्कॉप विएरा यूज करती है और फिर ये जो tube है इसकी placement करती है मूँ से मूँ के थ्रू ट्रैकिया तक placement करती है और ये जो पूरा का पूरा जो procedure है इसे endotrachea बोला जाता है ठीक है इस procedure करने से पहले आपको कुछ तरह की चीजों की जरूरत होती है आपको पहले से फ्रेपेर करना पड़ता है और जो ये चीजें है ना इसकी एक ट्रेव बनती है जिसे एंटूबेट ट्रे बोलती है एंटूबेशन ट्रेव वह बोल सकती है या फिर एंटूबेट ट्रेव बोलती है ओके तो specially यह जो ट्रेव है यह अमर्जंसी वार्ड मे में और ICU में special तैयार होती है Wired में lead में compulsory होती है कि yang की आप रखें ओना रखें लेकिन ICU के लिख सब्सक्रki सारी में होती है MTD अजर नोए बहुते हैं इन में भी होती है लेकिन specially emergency में होती ही है क्यों होती है क्यों इसी में emergency से केसी जाती हैं जो ज़्यादतर ऐसी ही पेशेंट होते हैं जिनका रैस्पिरेटरी सिस्टम जो है वह फेल हो जाता है और कई बारी क्या होता है कि काडियक अरेस्ट जब होता है पेशेंट का दिल धड़कना बंद हो जाता है तब एक तरफ तो ADR इंजेक्शन और पर लगाते हैं तो डी एफ बोलते हैं उसको इस पर भी डेडिकेटेड वीडियो बनाऊंगा लेकिन अब बताऊंगा ना तो टोपिक थोड़ा सा अलग हो जाएगा ठीक है तो काडिया कर एस्टोने पर एडिया रोडेटरोपीन इंजेक्शन लगा कर पेशेंट का जो दिल ह है उसको दुबारा से धड़कने की कोशिश की जाती है साथ ही उसको आर्टिफिशल ब्रीथ देने के लिए भी स्पोर्ट देनी पड़ती है इसलिए वेंटिलेटर लगाती हैं और कई लोगों को ऐसा लगता है कि जो पेशेंट मर जाते हैं ना उनको भी वेंटिलेटर लगा सकते हैं ठीक है सिर्फ उनी लोगों को वेंटीलेटर लगाती हैं जिनका रेस्पिरेटरी सिस्टम फेल हो जाता है जो लोग सांस नहीं ले सकते जिनका दिल नहीं धटक रहा ना जिनके अंदर जानी नहीं एक तरह कि उनको आप वेंटीलेटर कैसे लगा दोगे अगर सब्सक्राइब दोगे तो दिल तो काम ही नहीं कर रहा और काडिया कमनीटर पर आप रेडिंग देखेंगे तो स्टेट इसी जी आएगी ना वहां पर आपको पल्स रेट जीखेगी नहीं आपको ऑक्सीजन दीखेगी ठीक है तो यह बिल्कुल ही गलत है लोगों ने बस ग ट्रे बनानी पड़ती है जिसे एंटुबेट ट्रे बोलते हैं कहां पर होती है आईस्यू के अंदर और अमर्जनसी में अब मैं आपको जो समान चाहिए होता है जोन सोन सी समानों की अव्शकता होती ना एंटुबेट के लिए मैं आपको वो बता रहा हूँ तो फटा- की चाहिए अब इनका नाम भी होता है आप उसके उपर ना पढ़ सकते हैं ठीक है अब कितने नंबर की चाहिए तो गाई जो एंटुबेट के लिए आपको एटीट्यूब की जरूरत है ना एंडो ट्रेक्या ट्यूब की वह पेशेंट की एज पर डिपेंड करता है कि जो उस लेकिन कई बारी पेशेंट अगर सेफ एक्स्टुवेट कर लेता है तब उस आठ नंबर की ट्यूब डाल सकते हैं वैसे साठ नंबर भी कई बारी रखना पड़ता है तो साथ नंबर या सब्देश या आठ नंबर की आपको एंडुडर्य ट्यूब की जरूरत होती है साथ लेरिंगो स्कोप की जरूरत थी है अब यह क्या होता है एक टूर्च जैसी लाइफ होती है जिससे मूँ को खोलती ही है साथ ही वो torch अंदर जलती है जिससे आपको दिखता है सारा का सारा part दिखता है जहाँ पर आपने it tube को डालना है तो इसका blade भी होता है blade के अलग-अलग size होते हैं तो आपको blade भी रखने पड़ते हैं और पूरा का पूरा जो सेट है ना laryngoscope का और blade का और आपने उसकी light विगहरा की बी चेकिंग करके रखनी है और daily आपने चैक करना है कि light जल रही है कि नहीं और blade sterilize है कि नहीं है पूरा का पूरा देखना होता है ठीक है लेरिंगoscope विद आपने blade उसको रखना है 80 tube हो गया साथ ही आपको surgical gloves चाहिए होते हैं समान नहीं था जो surgical gloves है वो साड़े 7 number की ही होते हैं ठीक है और sorry मैं आपको बताना भूल गया कि जो 80 tube है ना वो जो males है ना उनमें तो आपको साड़े 7 number की चाहिए होती है लेकिन जो females है उनका trachea का diameter है वो थोड़ा कम होता है तो आप साड़े 7 number की जगा आप साथ नंबर का यूज कर सकते हैं females के अंदर ठीक है तो आपको साथ नंबर साड़े साथ और 8 नंबर की endotrachea tube चाहिए होती है तीनों की तीनों ठीक है तो surgical gloves के बाद आपको 10cc की जरूरत होगी साथ ही एक आपको stylet wire की जरूरत होती है कई बार होती है जिसके जिसको ना जो endotrachea tube है उसके अंदर डाल देते हैं और फिर आप उसको एक ऐसी direction दे सकते हैं अपने मन के मुताबिक wire को मोड कर की आप जो आपने जो ट्रैक के अंदर tube को डालना है वह आप उसके direction दे सकते हैं stylet wire के कारण तो यह भी आपको चाही होता है सा सिडेट करने के लिए injection midazolam और injection propofol चाही होता है injection bootrum भी चाहिए आपको dexamethasone और injection f-choline चाही होता है आपको ठीक है गाइस तो यह आपको injection चाहिए साथ ही जब patient sedate करते हैं ना सिडेट करने पर तो कोई दिक्कत नहीं है लेकिन सिडेट से जब patient वापस आता है तो patient fight करता है तो उसके लिए आपको mouthpiece भी चाही होता है ताकि patient dentist mouh को खोला रहे तो mouthpiece का काम क्या होता है एक तो है कि आप oral순 सक्षण कर सकते हैं mouthpiece के साथ में साथ ही क्या होता है कि जब patient fight करता है और जब आप suction करते हैं तब patient मुँ को बंद कर लेता है तो mouthpiece से क्या होएगा कि उसका मुँँ हमेशा खुला रहेगा और आप easily instruction कर पाएंगे औरल तो करी सकेंगे साथ ही इटी ट्यूब के अंदर का जो शक्षन है ना गले का जो आप शक्षन कैथेटर डाल के करते हैं तो वो भी इजली हो जाता है ठीक है तो आपको माउथ पीस भी चाहिए साथ ही कई लोग जो एंट्रो टैक्या ट्यूब है और जो और गाइस मैं आपसे माफी चाहता हूँ मैंने बहुत टाइम हो गया कोई भी प्रोसीजर की वीडियो नहीं डाली और आप लोगों की बहुत सारी रिक्वेस्ट आई थी कि आप कैसे राइस ट्यूब को इंसर्ट करते हैं उसके उपर भी आप वीडियो बनाएं और ठीकिक्स पर भी मैं वीडियो बनाऊ ठीक है तो हम लोग डाइना प्लास्टर किया ही यूज करते हैं रहता है तो प्लेसमेंट बह सही इंची की band is हो, ठीक है, साथ ही आपको stethoscope की जरूरत होती है, stethoscope क्या करता है, ऐसे वाला जो stethoscope होता है, वो आपको चाहिए, stethoscope हमें क्यों चाहिए होता है, उससे जो आप it tube डाल लोगे, उसकी placement check की जाती है, और कैसे करनी होती है, जैसे आपने end to weight गर दिया और placement कर दी, उसके बाद जो ये एक्जीला होता है ना निचे का, जो निचे की अंडराम होती है, यहाँ पर आपने स्टेथो लगाना है और उसके बाद पेशेंट को एमभू करना है, तो आवाज आती है, ठीक है? यहाँ से आवाज आएगी, तो दोनों साइड आपने लगा कर देखना होता है, तो ऐसे जो है एंडो ट्रेक्या ट्यूब की प्लेस्मेंट चेक की जाती है, और कोशिश करूँगा कि इस पर भी एक डेडिकेटिड वीडियो बनाऊं, ठीक है? तो आपको इसी लिए स्टेथोस्कोप भी चाहिए, एक आपको टोर्च की भी जरूरत होती है, कई बारी प्लेस्मेंट और मुग का अंदर का देखने के लिए आपको टोर्च भी चाहिए, ठीक है? साथ ही आपको शक्षन मशीन की जरूरत और शक्षन कैथेटर की भी जरूरत होती है, कई बारी पेशेंट सीक्रेशन निकालता है, जो एंटूबेट करने के बाद इसी लिए आपको शक्षन कैथेटर भी चाहिए, कितने नमबर चाहिए, 14 नमबर, 12 नमबर, आप दोनों में से कोई सा भी यूज़ कर सकती है, साथ ही आपको नेक के नीचे एक पिलो प्लेस करना पड़ता है, तो आपको एक पिलो भी अरेंज करके रखना पड़ता है, तो वो तो आपको सोता ही है, बैड्स पर, आमर्जंसी में या आईस्यू में, लेकिन आपको उस टाइम एक पिलो भी चाहिए होता है, तो आप पिलो का भी अरेंज करके रखें, ओके, ओके गाईस, तो एक आईवी सेट, एनस 500 एमल, साथ ही आपको 10 CC की जरूरत होती है, और एनस 500 एमल, आईवी सेट, कैनूला, 20 नवर का आपको चाहिए होता है, अब वो किसले चाहिए, जब भी आप इंजेक्शन प्रोपोफोल देते हैं, या फिर आप मीडा जोलम द अच्छे से सीडेट होता है, पेशेंट पूरा का पूरा, ठीक है, साथ ही आपको उक्सीजन का अरेंजमेंट करके रखना पड़ता है, साथ ही आपको वेंटिलेटर की भी सेटिंग करके रखनी है, जिस मोड पर भी आपने लेना है, या फिर जिस किसी मोड पर भी लेना है उसकी आप setting करके रखें और ventilator को stand by पर आप रख दीं साथ ही guys आपको embu bag भी चहीए होता है पूरा पूरा आपने set करके रखना है साथ में mask को भी arrange करके रखना है तो guys ये सारी चीज़ें आपको चहीए ही चहीए होती है intubation process के लिए तो आज की वीडियो बस इतनी थी कि intubator के लिए किन किन चीज़ों की जूरत होती है साथ ही में आपको छोटा सा introduction दिया है तो I hope में आपको सारी जानकारी दे दी हो लेकिन फिर भी अगर आप कोई किसी भी तरह का कोई question पूछना चाहते हो तो आप हमें comment कर सकते है साथ ही guys बहुत सारी वीडियो जाने वाली हमारे चलेंग पर इसलिए हमारे चलेंग को please subscribe कर ले और किसी भी तरह का कोई भी doubt होना तो please comment जरूर कर लेना क्योंकि सबी जानते हैं कि हम instantly ही हमारे जितने भी members हैं उनको reply देते हैं तो guys मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में एक interesting topic के साथ तब तक के लिए stay healthy, stay fit